दोस्तों, आज के क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं बजट रिलेटेड टू budget 2019 के टॉप क्वेश्चन होंगे ये, जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, यहाँ से बार बार क्वेश्चन बनते हैं। तो आइए आज के क्लास को देख लेते हैं। दोस्तों, आज के क्लास का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज के क्लास का फर्स्ट क्वेश्चन है, देश की पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री कौन है? तो हो जाएगा इसका आंसर निर्मला सीतारमण। दोस्तों, यदि पूर्णकालिक पूछे तब होगा निर्मला सीतारमण, और यदि यही डायरेक्ट क्वेश्चन बोल दे कि देश की पहली महिला वित्त मंत्री कौन है तो उसका आंसर हो जाएगा इंदिरा गांधी। अगर पूर्णकालिक महिला पूछे तब जाकर होगा इसका आंसर निर्मला सीतारमण, और देश की पहली महिला वित्त मंत्री पूछे तो इंदिरा गांधी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, 2019 का आम बजट किस तारीख को पेश किया गया था और किनके द्वारा पेश किया गया था? तो दोस्तों 2019 का आम बजट 5 जुलाई 2019, 5 जुलाई 2019 को निर्मला सीतारमण के द्वारा आम बजट पेश किया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में बजट शब्द का वर्णन किया गया है? दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में बजट शब्द का वर्णन किया गया है? तो इसका अनुच्छेद 112 में बजट शब्द का वर्णन किया गया है। अगला क्वेश्चन है, 2019 के बजट को किस नाम से संबोधित किया गया? तो दोस्तों 2019 के बजट को बही खाता के नाम से संबोधित किया गया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, 2019 का बजट ब्रीफ केस के जगह पर किसमें प्रस्तुत किया गया था? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा लाल रंग के मखमली पैकेट में। दोस्तों 2019 का जो बजट पेश किया गया था वो ब्रीफ केस के जगह पर लाल रंग के मखमली पैकेट में पेश किया गया था। अगला क्वेश्चन है, बजट 2019 में महिलाओं के लिए बड़ी योजना की बात कही गई है, इस योजना का नाम क्या है? तो दोस्तों इस योजना का नाम है नारी तू नारायणी। अगला क्वेश्चन है, इनकम टैक्स रिटर्न भरने के लिए पैन कार्ड के स्थान पर किस कार्ड का और उपयोग किया जा सकता है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा Aadhaar card. Income tax return भरने के लिए पैन कार्ड के स्थान पर आधार कार्ड का भी उपयोग किया जा सकता है। इसके पहले इनकम टैक्स भरने के लिए पैन कार्ड अनिवार्य होता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब आधार कार्ड से भी आप इनकम टैक्स भर सकते हैं। अगला है, ग्रामीण रोजगार के लिए किस योजना की शुरुआत किया गया है? तो दोस्तों, ग्रामीण रोजगार को बढ़ाने के लिए स्फूर्ति योजना का शुरुआत किया गया है 2019 के बजट में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, बजट 2019 में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कितने रुपए के नए सिक्के जारी करने का फैसला की हैं? तो दोस्तों, बजट 2019 में निर्मला सीतारमण जी के द्वारा एक रुपये, दो रुपये और पाँच रुपये का नया सिक्का जारी करने का उन्होंने निर्णय लिया है। एक मिनट दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, बजट 2019 में जल संरक्षण हेतु जल शक्ति मंत्रालय द्वारा किस योजना की शुरुआत किया गया है? तो दोस्तों, जल शक्ति मंत्रालय द्वारा जल जीवन मिशन की शुरुआत किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, बजट 2019 में, बजट 2019 में शोध को बढ़ावा देने के लिए किस संस्थान की स्थापना की जाएगी? तो दोस्तों, बजट 2019 में शोध को बढ़ावा देने के लिए नल रिसर्च फाउंडेशन की स्थापना की जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, बजट 2019 के अनुसार, बजट 2019 के, एक मिनट दोस्तों, बजट 2019 के अनुसार किस योजना के तहत सात करोड़ से अधिक एलपीजी कनेक्शन दिए जाने की बात कही गई है? तो दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि उज्ज्वला योजना के तहत फ्री में गैस कनेक्शन दिया जा रहा है, जो कि सात करोड़ लोग इससे लाभान्वित हो चुके हैं। अगला है, खेल को बढ़ावा देने के लिए खेलो इंडिया कार्यक्रम के तहत किस बोर्ड की स्थापना की बात कही गई है? तो दोस्तों, खेलो इंडिया कार्यक्रम के तहत राष्ट्रीय खेल शिक्षा बोर्ड की स्थापना की गई है। अगला है, बजट 2019 के अनुसार वित्त मंत्री के द्वारा किस सेक्टर के लिए नया टीवी चैनल लॉन्च करने की बात कही गई है? तो दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा स्टार्टअप के क्षेत्र में नया टीवी चैनल लॉन्च की जाएगी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय बजट के संस्थापक किसे माना जाता है? तो दोस्तों, भारतीय बजट के संस्थापक जेम्स विल्सन को माना जाता है। अगला है, देश के कितने प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री पद पर रहते हुए उनके द्वारा बजट पेश किया गया है? तो दोस्तों, ऐसे तीन प्रधानमंत्री हमारे रह चुके हैं जो कि प्रधानमंत्री के पद पर रह करके भी उन्होंने बजट पेश किया है, यानी कि वित्त मंत्री का कार्यभार संभाला है, निभाया है। तो पहले हैं जवाहरलाल नेहरू, दूसरे हैं इंदिरा गांधी और तीसरी हैं राजीव गांधी। जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी और राजीव गांधी, ये तीन हमारे ऐसे प्रधानमंत्री रह चुके हैं जो कि बजट को प्रधानमंत्री के पद पर रहते हुए भी पेश किए हैं। अगला है, स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसके द्वारा पेश किया गया था? दोस्तों, स्वतंत्र भारत पहला बजट आर के षणमुखम सेट्टी जी के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको दो से तीन बार ध्यान दे के पढ़िएगा। स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसके द्वारा पेश किया गया था? तो आर के षणमुखम सेट्टी जी के द्वारा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस प्रधानमंत्री ने पहली बार बजट पेश किया था? तो दोस्तों, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपने प्रधानमंत्री के पोस्ट पर रहते हुए भी बजट पेश किया था। अगला है, बजट शब्द का अर्थ क्या होता है? तो दोस्तों, बजट जो है, बजट शब्द का अर्थ चमड़े का थैला होता है। बजट मीन्स होता है चमड़े का थैला। अगला है, स्वतंत्र भारत का पहला बजट आर के षणमुखम सेट्टी जी के द्वारा किस दिन पेश किया गया था? तो दोस्तों, 26 नवंबर 1947, ये दिन आपको याद रखना है। 26 नवंबर 1947 को आर के षणमुखम सेट्टी जी के द्वारा बजट पेश किया गया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, गणतंत्र भारत का पहला बजट 28 फरवरी 1950 को किसके द्वारा पेश किया गया था? दोस्तों, अगर स्वतंत्र भारत का पूछे, आपको एक मिनट दिखा देता हूं, अगर स्वतंत्र भारत का पूछे तो 26 नवंबर 1947 हो जाएगा और गणतंत्र भारत का अगर पूछे तो 28 फरवरी 1950 को हो जाएगा। तो इसका आंसर देख लेते हैं। गणतंत्र भारत का पहला बजट 28 फरवरी को जॉन मथाई जी के द्वारा पेश किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, अब तक सबसे अधिक बार बजट पेश करने का रिकॉर्ड किसके पास है? तो इसका आंसर हो जाएगा मोरारजी देसाई, जो कि 20 बार बजट पेश कर चुके हैं। अगला क्वेश्चन है, budget 2019 के अनुसार टैक्स में छूट 2 लाख से बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो दोस्तों, budget 2019 के अनुसार टैक्स में छूट 2 लाख से बढ़ाकर साढ़े तीन लाख कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष बजट पेश करने का समय 5 बजे से बदलकर दिन के 11 बजे पेश किया गया था? तो दोस्तों, सन 2001 से इसका समय बदल दिया गया है, 5 बजे से इसका समय बदल के 11 बजे कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष रेल बजट को आम बजट में शामिल कर लिया गया था?
तो दोस्तों सन 2017 से रेल बजट को आम बजट में शामिल कर लिया गया है। अगला क्वेश्चन है, बजट 2019 के अनुसार भारतीय अर्थव्यवस्था वर्ष 2019-20 में कितने डॉलर की हो गई है? दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बजट 2019 के अनुसार भारतीय अर्थव्यवस्था वर्ष 2019-20 में कितने डॉलर की हो गई है? तो दोस्तों तीन ट्रिलियन डॉलर, यानी कि थ्री ट्रिलियन डॉलर की सन 2019-20 में भारतीय अर्थव्यवस्था हो गई है। अगला क्वेश्चन है, बजट 2019 के तहत किस देश में 18 नए भारतीय दूतावास मिशन खोलने का प्रावधान किया गया है? तो ये हो जाएगा अफ्रीका। अफ्रीका में 18 नए भारतीय दूतावास मिशन खोलने का प्रावधान किया जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, जल जल जीवन मिशन के तहत किस वर्ष तक सभी ग्रामीण परिवारों को हर घर में जल पहुंचाया जाएगा? तो दोस्तों सन 2024 तक सभी ग्रामीण परिवारों को हर घर में जल पहुंचाया जाएगा। अगला है, किसानों की आय दोगुना करने का लक्ष्य किस वर्ष तक पूरा कर लिया जाएगा? तो सन 2022 तक किसानों की आय को दोगुना करने का लक्ष्य वर्ष 2022 तक पूरा कर लिया जाएगा। अगला है, भारत विश्व में कौन से नंबर की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है? तो दोस्तों छठे नंबर की भारत विश्व में सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है 2019 बजट में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने अर्थव्यवस्था की धमनी किसे कहा है? तो दोस्तों संपर्क सेवाओं को बजट में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा अर्थव्यवस्था की धमनी कहा गया है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, बजट 2019 में बंदरगाहों को जोड़ने के लिए किस परियोजना को चलाया जाएगा? तो दोस्तों सागरमाला परियोजना को बंदरगाहों को जोड़ने के लिए चाल, चालू किया जाएगा। क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि सागर परियोजना, सागरमाला परियोजना किससे रिलेटेड है? तो दोस्तों ये बंदरगाहों को जोड़ने से रिलेटेड है। अगला है 2019 का अंतरिम बजट किस दिन पेश किया गया और किसके द्वारा पेश किया गया? तो दोस्तों 2019 का जो अंतरिम बजट है, यानी कि जो इसके पहले पंचवर्षीय का चुनाव हुआ था और मोदी जी चुनाव जीते थे, तो उसका लास्ट वाला बजट जो पीयूष गोयल जी के द्वारा पेश किया गया था और 1 फरवरी सन 2019 को। फिर जब नया इनका मंत्रिमंडल का गठन हुआ है, दूसरी बार नरेंद्र मोदी जी पीएम बने हैं, तब जाके सेकेंड बार जो है कि निर्मला सीतारमण जी वित्त मंत्री बनी है और उन्होंने बजट पेश किया है। अगला है, अंतरिम शब्द का प्रयोग बजट में सबसे पहले सन उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास में किसके द्वारा किया गया था? तो दोस्तों आर के षणमुखम सेट्टी जी के द्वारा अंतरिम शब्द का प्रयोग किया गया था बजट में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
दोस्तों अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष बजट पेश करने की डेट को एक फरवरी कर दिया गया था? तो दोस्तों सन 2017 से, सन 2017 से बजट पेश करने के डेट को एक फरवरी कर दिया गया था। दोस्तों ये हम लोगों के वीडियो का, हम लोगों के हम लोगों के क्लास का ये लास्ट क्वेश्चन था। फिर मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ अगले डे।